मकर रासी वालों का आज का रासी फल यानी की 22 अगस्त 2020 का रासी फल तो नमस्कार मित्रों आईए आज के वेडियों की सुरुआत करते हैं लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 22 अगस्त 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है चतुर्थी नक्षत्र है हस्त पक्छ है सुकल पक्छ दिन है सनी बारे आज के दिन सुर्य उद्य हो रहा है पांच बज के चौबन मिनट में सुर्य अस्त हो रहा है छे बज के तिरपन मिनट में रितू है वर्सा आज के दिन काल है बारह घंटे अंठाबन मिनट एक्क्याबन सेकेंड का महिना है भादर पद आज के दिन शुब समय सुरू होता है इग्यारह बज के संताबन मिनट एम से बारह बज के उन्चास मिनट पीएम तक असुब समय सुरू होता है पांच बज के च्वबन मिनट एम से साथ बज के अर trás मिनट एम तक रहु काल सुरू होता है नौ बज के आठ मिनट एम से दस बज के छीलेस मिनट एम तक दिसासूल है पूरब दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग दोस्तों इस वेडियो के अंत में आपके आज के दिन का भाग्यसाली रंग भाग्यसाली अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखे, सुने और फोलो कड़े ताकि आज के दिन आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेसानी कहीं कोई समस्या नहीं हो लेकिन उससे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस वीडियो के नीचे जै सनी देब कमेंट कर दें और इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने शब से पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके स्वास्त के बरे में दोस्तों स्वास्त के दृष्टी कौन से आज का दिन आपके लिए बहुत ज्यादा बेहतर और सांदर है आज के दिन आपके बोड़ी में उर्जा का अस्तर बहुत ज्यादा उंचा रहेगा और इस वजह से आपके स्वास्त में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या नहीं होगा वैसे अगर आपके धन संपती की बात करें तो आप में से जो भी दरसक जो भी जातक आज के दिन रियल स्टेट में निबेश करना चाहते हैं तो निबेश के दृष्टी कोन से आपका शमय आपका शाथ अवश्य देगा वैसे अगर आपके घर पड़ीबार की बात करें तो घर पड़ीबार के दृष्टी कोन से आपका शमय शामाननी रहेगा आज से पहले अगर आपके घर पड़िबार में कोई पड़ेशानी कोई समस्या था तो आज के दिन अगर आप चाहेंगे तो अपने घर पड़िबार के परेशानी को अपने घर के समस्या को आप बड़े ही आसानी से खत्म कर सकेंगे और इस वजह से आपके घर पड़िबार के मामलों में आने वाले शमय के दौरान आपको कहीं कोई पड़े सानी, कहीं कोई समस्या नहीं होगा लेकिन अगर आपके कामकाज की बात करें, तो कामकाज के दृष्टी कौन से आपका शमय? शामानने से बहुत जयादा नीचे है, आज के दिन अपने कामकाज में, अपने काड़े च्छत्र में, अगर आप कोई पड़िवर्तन, कोई बदलाब करना चाहते हैं, तो पड़िवर्तन करने से पहले, अपने सहकर में, अपने करमचाडियों के साथ, आपको वारता लाप कर आप कोई पडिवर्तन करें यह आपके आने वाले समय के लिए बहुत जयादा आबस्यक और जरूरी है तो इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक भाग्यसाली रंग और उपाई किया है दोस्तों उपाई बहुत ही जयादा सामानी है आज के दिन अपने समय को बिहतर बनाने के लिए आप काला और सफेद कपरा किसी भी साधु महात्मा को आप दान कर दें अगर आप ऐसा करते हैं तो आज के दिन आपके जीवन में कहीं कोई पड़े सानी कहीं कोई समस्या नहीं होगा आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली रंग ह लाल और मैरून आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक है दो यनी की टू तो यही था आपके आज के दिन का रासी फल तो इस बेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और इस बेडियो के नीचे हर हर महादेब कमेंट कर दें और इस आई वाद